फ्यूचर में दुनिया भर के अंदर पानी की बहुत गंभीर रूप से कमी होने लगती है। दुनिया भर में पानी की कमी की वजह से लोग बहुत परेशान होते हैं। पानी पेट्रोल की तरह सिर्फ वाटर स्टेशन पर ही मिलता है। Korean space agency director Choi और कैप्टन हॉर्न के अंडर में मून के लिए एक स्पेस मिशन लॉन्च करती है। दरअसल मून के ऊपर कोरिया का एक लूनार रिसर्च सेंटर होता है, जहां पर पाँच साल पहले रेडिएशन लीक होने की वजह से वहां पर काम करने वाले 117 लोगों की मौत हो गई थी। कोरियन स्पेस एजेंसी ये चाहती थी कि वो लोग जिस सैंपल के ऊपर रिसर्च कर रहे थे, कैप्टन हॉर्न की टीम उस सैंपल का कम से कम एक कैप्सूल वापस लेकर आए धरती पर। रियलिटी में ये किसी को नहीं पता होता है कि वो किस चीज़ का सैंपल है। और इस टीम के अंदर एक एस्ट्रोबायोलॉजिस्ट डॉक्टर सॉन्ग भी होती है, जिनकी सिस्टर भी उसी लूनार रिसर्च सेंटर में काम करती थी और वो भी उन मरने वाले 117 लोगों में से एक थी। और रास्ते में इस मिशन के स्पेसक्राफ्ट में खराबी आ जाती है, जिसकी वजह से वो लोग मून के ऊपर क्रैश लैंडिंग करते हैं और अब मजबूर होकर उन लोगों को मून की सतह पर पैदल चलकर ही अपने स्टेशन तक जाना होता है। और रिसर्च सेंटर पर पहुंचकर जैसे ही टीम उसके अंदर एंटर करती है, तब वे देखते हैं कि रिसर्च सेंटर के सारे सिस्टम अच्छे से काम कर रहे हैं और वहां पर रेडिएशन लेवल बिल्कुल ज़ीरो होता है, जबकि रेडिएशन लीक होने की वजह से ही वहां पर सभी लोगों की मौत हुई थी। और वहां पर उन्हें कुछ डेड बॉडीज मिलती है जिनकी मौत पानी में डूबने की वजह से होती है। और ये बात सुनकर पूरी टीम को शौक लगता है कि कैसे कोई मून पर पानी में डूब के मर सकता है, जबकि यहाँ पर तो एक बूंद भी पानी नहीं है। और सारी टीम अलग-अलग हो जाती है उस सैंपल को ढूंढने के लिए, लेकिन उस सैंपल के जितने भी कैप्सूल मिलते हैं वो पूरी तरह से खाली होते हैं। और डॉक्टर सॉन्ग की टीम को स्टेशन के चारों तरफ घूम रही एक अजीब सी चीज का पता चलता है, लेकिन उन्हें नहीं पता होता है कि वो क्या है। तभी टीम का एक मेंबर सूचन एक छुपे हुए कैप्सूल को उठाने की कोशिश में वह एक डेड बॉडी को टच कर लेता है और उस डेड बॉडी के कांटेक्ट में आने की वजह से कुछ माइक्रो पार्टिकल की बूंदें सूचन की आंखों में चली जाती है। और दूसरी तरफ टीम का एक दूसरा क्रू मेंबर गीसू, उसे एक स्टोर रूम में सैंपल से भरा हुआ कैप्सूल मिलता है। वो सैंपल दिखने में बिल्कुल पानी जैसा होता है और तभी गीसू के ऊपर एक अज्ञात चीज द्वारा हमला किया जाता है और वो उसे मार देती है और वो कैप्सूल लेके भाग जाती है। और जब गीसू की डेड बॉडी की तलाशी ली जाती है तब टीम के लोगों को पता चलता है कि वो एक सीक्रेट एजेंट था और बाहर से किसी के साथ लगातार कांटेक्ट में था और टीम की सारी सीक्रेट जानकारियां वो बाहर भेज रहा था। तभी कैप्टन हॉर्न सबको ये बताता है कि वो घुसपैठिया जिसने गीसू को मारा वो वेंटिलेशन सिस्टम के अंदर घूम रहा है। वेंटिलेशन की हेल्प से वो उन जगह भी पहुंच सकता है जो उस रिसर्च सेंटर के मैप में नहीं है। तभी डॉक्टर सॉन्ग सबको कहती है कि वो घुसपैठिया एक इंसान है जो स्टेशन पर मरने वाले लोगों में से है, लेकिन शायद वो किसी तरह से यहाँ पर जिंदा बच गया। वो बहुत डरा हुआ है, इसलिए वो हमें दुश्मन समझकर हमारे ऊपर हमला कर रहा है। और तभी सूचन बहुत बुरी तरह से बीमार हो जाता है और अपनी बॉडी से बिल्कुल अननेचुरल तरीके से बहुत ज़्यादा अमाउंट में पानी बाहर निकालता है। वो इतना पानी बाहर निकालता है कि इतना पानी एक नॉर्मल ह्यूमन बॉडी में होना इम्पॉसिबल है और थोड़ी देर में उसकी मौत हो जाती है।
जब इसकी डेड बॉडी की जांच की जाती है तब पता चलता है कि इसकी मौत भी पानी में डूबने की वजह से हुई है, जैसे उस स्टेशन पर पहले वाले बाकी दूसरे लोगों की मौत हुई थी। और पूरी टीम घबरा जाती है, उन्हें बिल्कुल नहीं समझ में आता है कि ये क्या हो रहा है। और तब टीम धरती पर अपनी स्पेस एजेंसी से कांटेक्ट करती है। धरती पर बैठे डायरेक्टर चोई उन्हें आदेश देते हैं कि जो कैप्सूल गीसू से उस घुसपैठिए ने ले लिया था, तुम उसे वापस लेने की कोशिश करो। डॉक्टर सॉन्ग और एक मेडिकल ऑफिसर होंग ने सूचन के ब्लड में से पानी की जांच की। तभी उन्होंने पाया कि यह पानी एक वायरस की तरह काम करता है जो ब्लड और लिविंग टिश्यू के कांटेक्ट में आते ही तेजी से बढ़ता है। और तभी कैप्टन हॉर्न अपनी पूरी टीम को बताते हैं कि वे जिन सैंपल को लेने जा रहे हैं वो मून वाटर है, लेकिन कैप्टन हॉर्न को इस मून वाटर के साइड इफेक्ट के बारे में कुछ भी नहीं पता होता है। और इस मून वाटर की खोज सबसे पहले डॉक्टर सॉन्ग की सिस्टर ने ही की थी। कोरियन स्पेस एजेंसी को ये डर होता है कि कहीं दूसरे देशों को इस मून वाटर के बारे में पता न चल जाए, इसलिए एजेंसी ने पूरी टीम से ये बात छिपाई। पहले वो इस मून वाटर को इंसानों के लिए सेफ बनाना चाहते हैं और फिर इस मून वाटर के ऊपर पूरी तरह से कॉपीराइट लेना चाहते थे, ताकि मून वाटर की वजह से कोरिया पूरी दुनिया का सबसे पावरफुल देश बन जाए। और तभी टीम को स्टेशन के अंदर पेड़ पौधों से भरा हुआ एक बेसमेंट मिलता है और ये पेड़ पौधे मून वाटर की हेल्प से उगाए गए थे। और वहां पर उन्हें एक स्टोर रूम भी मिलता है जो उस स्टेशन के मैप में नहीं था। और उस स्टेशन के अंदर बहुत सारे पानी से भरे हुए कैप्सूल थे, जिनमें से वो लोग कुछ कैप्सूल ले लेते हैं। तभी उन लोगों के ऊपर वो घुसपैठिया हमला कर देता है और तब उन लोगों को पता चलता है कि वो एक छोटी सी लड़की है, लेकिन वो अननेचुरल तरीके से बहुत ही फास्ट और स्ट्रॉन्ग है। नॉर्मली कोई भी इंसान इतना स्ट्रॉन्ग और फास्ट नहीं हो सकता। तभी वो छोटी सी लड़की हमला करके टीम के एक मेंबर को घायल कर देती है और डायरेक्टर चोई सबको ये ऑर्डर देते हैं कि तुम उस लड़की को मार दो। डॉक्टर सॉन्ग स्टेशन का रिसर्च डाटा ढूंढती है, लेकिन उसे पहले से ही मिटा दिया था। तभी टीम को अपने दूसरे मेंबर रियू के बारे में पता चलता है। वह भी गीसू की तरह एक सीक्रेट एजेंट होता है और मिशन की सारी इंफॉर्मेशन बाहर किसी को भेज रहा होता है। गीसू और रियू दोनों एक ही ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े होते हैं और उस छोटी लड़की और टीम के बीच की लड़ाई में एक मून वाटर से भरा हुआ कैप्सूल टूट जाता है और उसकी कुछ बूंदें उस छोटी सी लड़की के ऊपर गिर जाती है। सबको ये लगता है कि अब ये लड़की भी मर जाएगी, लेकिन होता बिल्कुल इसके अपोजिट। वह मून वाटर उस लड़की के सारे घाव ठीक कर देता है। यह देखकर सारी टीम हैरान हो जाती है। वे लोग उसे रोकने की बजाय उसे भाग जाने देते हैं। और तब डॉक्टर सोंग कहती है कि उस लड़की के ब्लड के अंदर कुछ ऐसा है जो मून वाटर को उसके लिए सेफ बनाता है और हम इस लड़की की हेल्प से मून वाटर को धरती पर इंसानों के यूज करने के लिए सेफ बना सकते हैं। और पूरी टीम उस लड़की को पकड़ने के लिए एक जाल बिछाती है, लेकिन वो लड़की डॉक्टर सोंग को काट लेती है, जो उस लड़की को पकड़ने के लिए चारा बनी हुई थी।
लेकिन फिर भी डॉक्टर सॉन्ग उस लड़की के कमरे तक उस लड़की का पीछा करती है। तब डॉक्टर सॉन्ग को पता चलता है कि वो उसकी सिस्टर का कमरा हुआ करता था और तभी रियू टीम के द्वारा इकट्ठे किए गए वाटर कैप्सूल के सैंपल को ले लेता है और उसे रोकने की कोशिश करने वाले एक टीम मेंबर को मार देता है और बाकी टीम के लोगों को फंसाने के लिए वो सभी दरवाजे सील कर देता है। और तभी डॉक्टर सॉन्ग को अपने सिस्टर के कमरे में स्टेशन का गुम हुआ रिसर्च डाटा मिलता है और तभी डॉक्टर सॉन्ग को पता चलता है कि वे लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड बच्चों के ऊपर मून वाटर का टेस्ट कर रहे होते हैं और उन सभी बच्चों के ऊपर टैग लगे हुए थे और उस छोटी लड़की के ऊपर लगे हुए टैग का नंबर 73 होता है। यानी उन लोगों ने 73 बच्चों के ऊपर मून वाटर का टेस्ट किया, जिनमें से सिर्फ ये छोटी बच्ची बच जाती है और रिसर्च सेंटर में हुए एक्सीडेंट में से ये सिर्फ अकेली लड़की होती है जो बच जाती है। और रियू को पकड़ते हुए टीम का एक दूसरा मेंबर किम सन गलती से एक टूटे हुए मून वाटर के कैप्सूल के कांटेक्ट में आ जाता है और वो भी दूसरों की तरह तड़प कर मर जाता है। और तभी रियू स्टेशन के एयर प्यूरिफायर सिस्टम को ऑन कर देता है। उसका इरादा होता है कि पूरे स्टेशन को मून वाटर से भर देना जो उस बेसमेंट में पेड़ पौधों के साथ इकट्ठा हो गया है, ताकि वह टीम के सभी लोगों को मार सके और खुद वहां से भाग जाए। लेकिन कैप्टन होन रियू को पकड़ लेता है और उन दोनों की लड़ाई की वजह से रियू को भागने में लेट हो जाता है। लेकिन फिर भी रियू कुछ बचे हुए मून वाटर के कैप्सूल को लेके भागने में सफल हो जाता है, लेकिन वह भागते हुए छत से टपकते हुए मून वाटर के कांटेक्ट में आ जाता है और वह भी सबकी तरह तड़प के मर जाता है। और दूसरी तरफ डॉक्टर सॉन्ग भी मून वाटर के कांटेक्ट में आ जाती है, लेकिन वो अपने आप को बाकी दूसरे टीम मेंबर से अलग करने की कोशिश करती है ताकि इन्फेक्शन दूसरों में ना फैले। और डॉक्टर सॉन्ग को पानी की उल्टियां शुरू हो जाती है, लेकिन पहले उस छोटी लड़की लूना ने डॉक्टर सॉन्ग को काट लिया था, जिसकी वजह से डॉक्टर सॉन्ग के ब्लड में उस मून वाटर के लिए एंटीबॉडी बन जाती है, जिसकी वजह से डॉक्टर सॉन्ग पूरी तरह से ठीक हो जाती है। बचे हुए लोग इस बात से एग्री करते हैं कि मून वाटर बहुत डेंजरस है, लेकिन फिर भी हम उस मून वाटर के ऊपर रिसर्च करके उसे धरती पर इंसानों की भलाई के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर हम उस छोटी लड़की लूना को धरती पर ले जाते हैं तो उसे हमेशा एक एक्सपेरिमेंट की तरह देखा जाएगा। तभी डॉक्टर सॉन्ग कहती है कि हमें उस छोटी लड़की लूना को International Institute of Space Biology के स्टेशन पर हमें ले जाना चाहिए ताकि हम वहां पर पूरी तरह से लूना की सेफ्टी कर सकें और अगर हम मून वाटर के ऊपर रिसर्च करके उसे कंट्रोल कर सके तो हम उसे वहां पर सभी के साथ बांट सकते हैं ताकि किसी अकेले का मून वाटर के ऊपर कंट्रोल नहीं होगा। टीम के बचे हुए लोगों को ये भी पता चलता है कि स्टेशन पर 117 लोग मरे नहीं मारे गए थे। मून वाटर की लीकेज की वजह से उन लोगों को रेस्क्यू करने के लिए एक टीम आई थी, लेकिन उस टीम ने स्टेशन पर लोगों को बचाने की बजाय स्टेशन के सारे दरवाजे सील कर दिए, इसलिए वो सभी लोग मून वाटर की वजह से मारे गए ताकि वे लोग वापस धरती पर आके किसी को भी मून वाटर के बारे में नहीं बता सके। इसलिए उन सभी लोगों को कोरिया स्पेस एजेंसी के द्वारा मरवा दिया गया और उन सभी लोगों की मौत को एक एक्सीडेंट दिखाने के लिए रेडिएशन लीक होने का बहाना बना दिया गया। और तभी मून वाटर की बाढ़ की वजह से स्टेशन गिरना शुरू हो जाता है और कैप्टन होंग और एक टीम मेंबर गोंग अपना बलिदान दे देते हैं ताकि डॉक्टर सॉन्ग और मेडिकल ऑफिसर होंग ताकि उस छोटी बच्ची लूना और बचे हुए मून वाटर के कैप्सूल के साथ सेफली स्टेशन से बाहर निकल सके। और लास्ट में हमें दिखाया जाता है कि लूना बिना स्पेस सूट के ही बाहर चली जाती है, क्योंकि मून पर कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं है। वहां पर हाई लेवल रेडिएशन और माइनस में टेम्परेचर होता है। इस कंडीशन में किसी भी नॉर्मल इंसान का जिंदा रहना इम्पॉसिबल है। और फिर भी लूना इतनी डेंजरस कंडीशन में भी मून की सरफेस पे जिंदा रहती है, क्योंकि मून वाटर ने उसकी बॉडी के अंदर म्यूटेशन कर दिया है, जिसकी वजह से वो स्पेस की बहुत ही डेंजरस कंडीशन में और बिना ऑक्सीजन के भी जिंदा रह सकती है। और फिर एक रेस्क्यू दल उन तीनों को अपने साथ ले जाता है और इसी के साथ हमारी कहानी खत्म हो जाती है।